Hello friends, how are you? आज हम एक नया मैजिकल वर्ड ले रहे हैं, पोटेयर। ये लैटिन वर्ड है, ये भी इंग्लिश में जब ये import हुआ तो बन गया port. इसका मतलब है टू कैरी। तो ये स्टेम है। स्टेम जैसा कि आपको बताया मैंने, स्टेम वो शब्द होते हैं जो कि किसी वर्ड का मेन पार्ट है। इसमें सफिक्स या प्रीफिक्स जुड़ सकते हैं और एक नया शब्द बन जाता है। तो देखते हैं कि port में क्या क्या जुड़ा और क्या क्या बना, कैसे कैसे बना। सबसे पहला porter. आपने अमिताभ बच्चन की कुली फिल्म देखी होगी, अगर वो हॉलीवुड में बनी होती तो उसका नाम होता porter. Porter मतलब कुली। One who ports our luggage from one place to another. Vaishno Devi यात्रा करते टाइम खूब सारे porter मिलते हैं जो कि आपका भारी भरकम सामान अपने कंधे पर लाद कर और यात्रा आपको करा देते हैं। Porter के बाद में एक और शब्द है portable. आपने सबने सुना है। Portable means which can be carried easily, something that can be carried easily. Port plus able. इसमें टेक्नोलॉजी का कहाँ कैसे इसमें घुसी है देखिए आप। Portable से बनी portability. आजकल स्कीम गवर्नमेंट ने निकाल दी है जिसमें कि अगर आप एक कंपनी से खुश नहीं हैं अपने मोबाइल फ़ोन की जो सर्विस दे रही है तो you can port your phone number to some other company. बहुत सालों तक मैंने आइडिया का फ़ोन नंबर रखा, फिर आइडिया से मैं बहुत दुखी हुआ तो मैंने उसको जियो पे port कर लिया। अब जियो से मैं दुखी होऊंगा तो कहीं और port कर लूँगा, एयरटेल पे चला जाऊँगा, या मेरे ख्याल से अब शायद और ज़्यादा कंपनी बची नहीं है। खैर, तो portability. एक होता है pdf. सुना आपने pdf? आपने pdf फाइलें यूज़ भी बहुत की होंगी। pdf जो है इसका मतलब हुआ portable डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। तो pdf फाइल वो फाइल है which can be carried from one device to another without any damage और चेंजेस। तो होता क्या है कि जब आप अपनी वर्ड फाइल या कोई और पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन वो एक डिवाइस से, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करते हैं बाई इंटरनेट और बाई ईमेल और बाई थ्रू पेन ड्राइव कैसे भी, तो नए वाले कंप्यूटर में जहाँ वो फाइल गई वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, लेआउट नहीं बिगड़ना चाहिए, उसका कोई फॉन्ट्स की समस्या नहीं आनी चाहिए। तो इसलिए एक ये pdf का आविष्कार हुआ फॉर्मेट का, जिसमें कि कोई ऐसी समस्या नहीं आती, तो इसलिए portable डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। अब एक और शब्द देखें, portly, P O R T L Y, portly. Portly ये कौन है? Portly is a person who is carrying a lot of weight on himself, his own weight. मतलब एक मोटा ताज़ा भारी भरकम इंसान, we can call him portly. Export और import. Export means to carry to some other place, to carry और to send to some other place. हम अगर हिंदुस्तान से माल अपना अमेरिका भेज रहे हैं, जापान भेज रहे हैं, चीन भेज रहे हैं, तो वी आर एक्सपोर्टिंग। और अगर मंगा रहे हैं वहाँ से तो इंपोर्टिंग। तो import means to carry in, to bring in, और export means to carry out, to send out. अब ये फिर टेक्नोलॉजी की बात हम करें तो आज की तारीख में सिर्फ सामान का एक देश से दूसरे देश में भेजना ही एक्सपोर्ट नहीं रह गया या मंगाना इंपोर्ट नहीं रह गया। अब आप देखिए, मैं जो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ये वीडियो की, इसको मैं क्या करूँगा, जब ये रिकॉर्डिंग पूरी हो जाएगी तो I will import it into some video editor program. अपने लैपटॉप में मैं इसको इंपोर्ट कर लूँगा and I will make whatever changes I want to do it. तो जो जो भी मुझे इसमें थोड़ा बहुत ठीक ठाक करना होगा वो मैं करूँगा। Then then I will export it in some distributable format. ऐसे फॉर्मेट में मैं इसको ट्रांसफ़र कर दूंगा, इसको फिर भेज दूंगा, एक्सपोर्ट कर दूंगा, ताकि फिर ये मैं यूट्यूब पर अपलोड कर सकूं और आप सब इसको देख सकें। तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट सामान का भी होता है और कंप्यूटर फाइल्स का भी होता है। और कोई होता हो आप मुझे बताइएगा, सोचिएगा इस बारे में। कंप्यूटर के अंदर जो ये पॉसिबल होता है ना, ये फाइल को इधर से इधर, इधर से इधर ले जाने के लिए, उसमें कई सारे पोर्ट होते हैं जहाँ से कि डाटा ट्रांसफ़र हो पाता है एक जगह से दूसरी जगह, एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में। एक usbport होता है। usbport की फुल फॉर्म क्या है? यूनिवर्सल सीरियल बस पोर्ट। फिर एक H B, H D M I port है। उसके अलावा जैसे एप्पल वाले वो आईफोन वगैरह हैं, उसके अंदर एक होता है लाइटनिंग पोर्ट, वो अलग है। तो उनके सबके फिर एक थंडरबोल्ट पोर्ट है, सी पोर्ट है। तो ये सारे सारे पोर्ट जो हैं ये एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में डाटा ट्रांसफ़र करने में, कैरी करने में, बीच में एक जैसे कस्टम अथॉरिटी बैठी रहती है ना, कुछ कुछ वैसी स्थिति है इनकी। ये अलाउ करते हैं, नहीं अलाउ करते हैं, जब तक ये पहचानते नहीं दोनों डिवाइसेस को तब तक नहीं करते। Transport, transferring, carrying from one place to another. तो रिपोर्ट ये आपको थोड़ा सा लगेगा अटपटा, मगर report means to carry again. होता क्या है रिपोर्ट में? एक घटना घटी, उस घटना को अब हम लिख रहे हैं उसके बारे में, एक रिपोर्टर है वो लिख रहा है। तो what is he doing actually? He is carrying the same incident again but this time on paper और कंप्यूटर स्क्रीन। तो जो एक्चुअल घटना घटी उसका विवरण दोबारा सारा सारा लिखना, that is reporting. Important, something that carries weight for us. अगर कोई चीज़ महत्वपूर्ण है, उसमें हमारे लिए उसमें सब्सटेंस है, वज़न है, तो that is important. एक चीज़ और, don't do ever anything that makes some country to deport you. Deport, deport एक वर्ड है। Deport का मतलब हुआ किसी देश के द्वारा किसी विदेशी को अपने देश की धरती से ज़बरदस्ती उसके होम कंट्री में भेज देना, उसका वीज़ा कैंसिल कर देना और उसको कहना गेट आउट, भाग जाओ यहाँ से। काफ़ी सारे शब्द हो गए आपसे। अब इसका टाइम आ गया हमारा होमवर्क का। जब ये क्लासरूम है तो होमवर्क भी होगा ही होगा, और ये होमवर्क वही है, आप इनमें से जो शब्द आपके लिए नए हों या जो आपके दिमाग में और नए नए शब्द आ रहे हों जिनमें PORT है, आप उनको अपने नोटबुक में लिखेंगे और उनके पाँच पाँच वाक्य बनाएंगे। ये जो होमवर्क है ना, इसको हम पता नहीं क्यों बहुत बोरिंग चीज़ या बुरा काम मानते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, एक उदाहरण दे रहा हूँ अपने घर से। मेरा पोता है, अभी अक्टूबर में वो दो साल का पूरा हुआ है और आजकल वो vocabulary बिल्डिंग में लगा पड़ा है। मैं नहीं सिखा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ मैं भी, पर वो अपने आप को ज़्यादा सिखा रहा है। वो कहता है चिमनी दिखाओ, उसने गेम बना रखा है चिमनी दिखाओ। ये चिमनी दिखाओ क्या गेम है भाई? उसको गोद में उठाओ, किचन में लेके जाओ और फिर उससे एक एक चीज़ पूछो, वो बताएगा fridge, oven, calendar, chimney, gas, तवा, कुकर, पैन, आरओ, घंटी, geyser, tap, wash basin, calendar, drawer, अलमीरा। ये काम वो दिन में कम से कम कम से कम पाँच बार करवाता है मुझसे। उसको गोदी में ले जाओ, क्यों करवाता है? रात को जब वो सोता है मेरे बगल में, तो उस टाइम भी वो सोने से पहले जब लाइट ऑफ कर देते हैं तो करीब दस पंद्रह मिनट तक अपना दिन भर का काम जो उसने नया सीखा उसको रिवाइज़ करता है। ए से लेके जेड तक सारी वो पूरी अल्फ़ाबेट याद करता है। उसके बाद में हम सोचते हैं अब शायद इसका सोने का टाइम हो गया, अब ये सो जाएगा, मगर नहीं, वो कहेगा एक बार फिर, थकता ही नहीं। तो यही सब आपको भी करना चाहिए। अगर आपको एक्चुअली में vocabulary बढ़ानी है, इम्प्रूव करनी है, तो उसका यही तरीका है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।